आगरा में सरवाधेत लोग प्रिये चैनल सीनियूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें जिले में वारल और डेंगू के मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती चली जा रही है कभी कभी वारल बुखार में मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती चली जा रही है कभी कभी वारल बुखार में मरीजों को हड्डियों में इतना दर्द होता है कि इस बुखार को हड्डी तोड बुखार भी कहा जाता है समय रहते इसका अलाश ना कराया जाए तो गंभीर समस्या मरीजों में देखने को मिल सकती है वारल को फ्लू, एंफ्लूएजा, साधरन बुखार या फिर हड़ी तोड बुखार के नाम से भी जाना जाता है ये बिमारी एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति में बहुत आसानी वा बड़ी तेजी के साथ पहुँचती है इसके विशाडू एक से दो दिन या कभी-कभी कुछ घंटों में ही सक्रिय हो जाता है वारल बुखार के रक्षन अन्य बुखार के समान ही होते हैं जैसे तेज बुखार, सरदर्थ, बदन में दर्थ, तेज सूकी खासी, जुखाम, गले में खराश, छीकाना, नाकवा, आंक से पानी आना आदी इस बुखार में शरीर का तापमार 101 डिग्री से 103 डिग्री या फिर जादा भी हो जाता है यदि समय पर उचित इलाज किया जाए तो ये बुखार सबता भर में ठीक हो जाता है देखिए कई बार वाईरल साइनोवाइटिस या वाईरल फीवर के बात जो जोडों में सूजन आती है वो एकॉतिमीन डिक्षन को जनम देती है जिसके कारण ब्लूमारी बिमरी बिमरी ब्लूममारी बिमरी बेमरी बांतव हो सकता है और डिमाटार आथराइटिस एक इस तरह की बिमारी है जो के हमें जिसका टीटमेंट कभी-कभी पूरी जिंद्गी भी लेना पड़ सकता है तो ये एक कॉप्लिकेशन है जिसको हमें बहुत क्लोजनी निदान करना पड़ता है अगर डिड़ महीने में वारल फीवर के बाद डिड़ दो महीने में अगर आपका जॉइंट पिन सबसाइड नहीं हो रहा है तो आप और्टोपेडिक सर्जन को जरूर कंसल्ट करें अचानक बुखाराना सरदर्द, बदन दर्द, गले में खराश, नाक में खुजली होना, पानी आना, आदी वारल के सामाने लक्षन है ये जरूरी नहीं है कि सभी में वारल के एक जैसे ही लक्षन दिखाई दें यो तो इन संक्रमणों को आसर जादा दिनों तक नहीं रहता, परन्तु यदि संक्रमण बहुत गंबीर किस्म का हो, तो वह फैफ्टों को भी प्रभावित कर सकता है सीनियूस के लिए लक्षमीरा सेंग की रिपोर्ट